नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं WorldViralNews. दोस्तों, आपका स्वागत है। खूबसूरत लड़कियों वाला देश जहां दुल्हन खोजने दुनिया भर से आते हैं लड़के। वैसे तो रूस की पहचान यहां के कई इलाकों में खून जमा देने वाली ठंड के रूप में होती है, लेकिन इसकी दूसरी पहचान यहां की खूबसूरत लड़कियां भी है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इस इसी के चलते यहाँ दुनिया भर से लड़कों दुल्हन की तलाश में पहुँचते हैं। ख़ास तौर पर यहाँ चीन के अधिकतर युवा पहुँचते हैं। चीन में लड़कियों की कमी से परेशान हैं लड़के। चीन में सरकार की काफ़ी समय से वन चाइल्ड की पॉलिसी रही है, जिसके चलते यहाँ लड़कियों की संख्या में भारी कमी आ गई है। आलम यह है कि चीनी लड़कों को शादी के लिए लड़कियाँ नहीं मिल रही। इसके चलते चीन के लड़के दुनिया में दुल्हन की तलाश में दूसरे देश जाना पड़ रहा है। आमतौर पर चीन के लड़के रूस के साइबेरिया ही पहुँचते हैं, क्योंकि यहाँ की लड़कियाँ खूबसूरत होती है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि रूस में तो अब यह बिजनेस बन चुका है, जिसे वाइफ टूरिज्म भी कहा जाता है। इसके अलावा इसका एक कारण यह भी है कि रूस में लड़कों के मुकाबले लड़कियों की संख्या अधिक है। यहाँ ऐसी कई लीगल मैरिज एजेंसियां हैं जो लड़कों को उनकी मनपसंद लड़कियों से मिलाती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ बड़े-बड़े बिजनेसमैन भी खूबसूरत दुल्हन की तलाश में पहुँचते हैं। इसके लिए मैरिज एजेंसियों को लाखों रुपये का पेमेंट भी करना होता है। आमतौर पर एशियन लड़कियाँ अपने ही देश में शादी करना पसंद करती है, इसलिए बाहरी लड़कों को ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है। दरअसल रूस एक ठंडा देश है और बा, बात अगर साइबेरिया की हो तो यहाँ की लड़कियाँ गर्म इलाकों में रहना पसंद ही नहीं करती हैं। वैसे रूस में कुछ मैरिज एजेंसियाँ की माने तो यहाँ की सैकड़ों लड़कियाँ अब तक बाहर बाहरी लड़कों से शादी करके अपना घर बसा चुकी हैं। इतना ही नहीं, मैरिज एजेंसियाँ लड़कों को लड़कियों को इम्प्रेस करने के टिप्स भी देती है। लड़की और लड़का अगर एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं तो शादी के लिए पहले रूस का ही लीगल मैरिज सिस्टम अपनाना पड़ता है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को Like करें, शेयर करें, इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।